नशे में जूटे दिखावे में शादी समारों और पार्टियों में हतियार दिखाकर उनका प्रयोग करना आम बात हो चुकी है और इसे के चलते बहुत से लोगों को अपनी जान से भी हाथ गवाना पड़ा है ताजा मामला हुश्यारपुर की दसूहा का है जहां पर गाउं हर्दूथला में एक शादी समारों में खुशियों का महौल उसमें मातम में बदल गया जब कुछ नशे में चूर मंचले नोजवानों द्वारा बंदूग से हवाई फायर करते हुए गोली एक बीडियो विनाने बाले व्यक्ती 23 वर्षिय नोजवान को लग गई जिससे उसकी मोके पर ही मोथ हो गई बही पुलिस ने बंदूग चलाने वाले नोजवान रिपू दमन पर कारवाई करते हुए उस पर धारा 302 का मामला दर्च किया है बही जिस नोजवान का हत्यार पुलिस बता रही है कि वो रिपू दमन के एक रिष्टेदार का है और उसके पास कैसे आया और उसका लाइसेंस किसके नाम पर है पुलिस ने अभी तक उन लोगों पर कारवाई क्यों नहीं की ये एक बड़ा स्वाल है लेकिन बेस्पी दुसूहा अश्रू राम शर्मा मामले की जांच के बाद कारवाई करने की बात कर रही है जस्पाल सिंग के एक साथी था फोटोग्राफर अतल कुमार के बयान पर केस रिजिटर हो गया है 302 का ये रिपुदमन सिंग सान अफ उपजीद सिंग उपजीद की लड़की की शादी थी उसमें उन्हें बयान किया है कि ये गान फैर की और जस्पाल सिंग की मौत होगी मौका पर ये इसके समांग में फैर नमर आठ निती ग्यारा एक उनिस अंडर सेक्शन 302 27 चलिंजा उन्हार्ट आर्मजेक्ट के तहती ये मामला दर्ज हो गया है इसमें हमने जो उपजीद का वेटा है प्रिपुदामन सिंग उसको ग्रिफतार कर लिया है इसकी अभी इन्वेस्टिकेशन होगी तबतीश होगी देखेंगे जिसका जो जो कसूर हुआ उसके खलाफ वो जैसी सूरत होगी बैसी कारवई कर दी जाएगी एंस्टा नियूस के लिए मुकेरियां से जोनी गेरा की रिपोर्ट